नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Hemant सोरेन बोले, एक आवाज़ पर भेड़ और चींटियों की तरह षड्यंत्रकारी शक्ति के खिलाफ घर से निकलने को तैयार रहिए। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अपने समर्थकों से कहा है कि भेड़ और चींटियों की तरह इस षड्यंत्रकारी शक्तियों के खिलाफ एक आवाज़ पर घर से निकलना होगा। ईडी के द्वारा पूछताछ के बाद वो पहली बार अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। Hemant सोरेन ने कहा है कि वो गुरुवार को ईडी दफ्तर गए थे। वहां उन्होंने ईडी के अधिकारियों से पूछे कि जो आंकड़े आप घोटाले के नाम पर दे रहे हैं वो दो साल में संभव है क्या? ईडी के अधिकारियों ने कहा है कि हमने कब कहा है कि ये दो साल के आंकड़े हैं। Hemant सोरेन ने कहा है कि अगर ईडी निष्पक्ष जांच करेगी तो सहयोग करेंगे और अगर एक पक्षीय जांच करेगी तो विरोध करने की ताकत रखते हैं। उन्होंने कहा है कि इस सैलाब को देखकर ये समझ में आ रहा है कि बीजेपी कुछ षड्यंत्र रच रही है। राज्य के कोने-कोने में लोग इस षड्यंत्र के खिलाफ सड़क पर उतर रहे हैं। ये राजनीतिक लड़ाई है। Hemant सोरेन ने कहा है कि सिर्फ गैर बीजेपी शासित राज्यों में ही केंद्रीय एजेंसी की जांच चल रही है। सुखाड़ प्रभावित किसानों के लिए कैंप लगाने की तैयारी में विभाग। राज्य सरकार ने सुखाड़ प्रभावित किसानों को सहायता राशि देने की घोषणा की है। इसके तहत प्रति किसान परिवार को पैंतीस सौ रुपये दिए जाएंगे। राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर सरकार ने पोर्टल लॉन्च किया था। इसके बाद कृषि विभाग राज्य के सूखाग्रस्त 22 जिलों के 226 प्रखंडों में कैंप लगाकर किसानों से आवेदन लेने की तैयारी में जुट गया है। बता दें, कृषि सचिव अबू बकर सिद्दीकी ने बताया है कि विभाग कैंप लगाने की तैयारी कर रहा है ताकि किसानों को इसकी जानकारी मिले और अधिक से अधिक किसानों का आवेदन विभाग को प्राप्त हो सके। उन्होंने कहा है कि सूखा राहत सहायता राशि के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा, जिसके बाद ही प्रति किसान परिवार को राज्य सरकार पैंतीस सौ रुपये की सूखा राहत राशि उपलब्ध कराएगी। 19 नवंबर को मुख्यमंत्री का घेराव करेगा अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ। शिक्षा एवं शिक्षक हित के विभिन्न विषयों का निष्पादन नहीं होने पर अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ ने आंदोलन पर है। आंदोलन के द्वितीय चरण में सांसद और विधायकों को मांग पत्र सौंपने का कार्यक्रम चलाया गया। संघ के जिला अध्यक्ष संजय कुमार ने बताया है कि शिक्षकों के लिए सुनिश्चित वृत्ति उन्नयन योजना की स्वीकृति, छठे वेतनमान में 1 जनवरी 2006 से पूर्व नियुक्त शिक्षकों के लिए न्यूनतम आरंभिक वेतन की विसंगति का निराकरण, अंतर जिला स्थानांतरण नियमावली में संशोधन करते हुए एक बार गृह जिला में स्थानांतरण की सुविधा प्रदान करना एवं गैर शैक्षणिक एवं लिपिकीय कार्य बोझ से मुक्त के संबंध में मांग पत्र समर्पित करते हुए लंबित विषयों के निष्पादन हेतु रचनात्मक सहयोग की अपेक्षा व अनुरोध किया गया है।
पलामू में स्कॉर्पियो से हथियार की तस्करी, चार अरेस्ट। दो बंदूक और आठ गोली के साथ पलामू पुलिस ने चार लोगों को गिरफ्तार किया है। शुक्रवार को पलामू के एसपी चंदन कुमार सिन्हा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ये जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि 17 नवंबर को पलामू के देवरी ओपी चेक पोस्ट पर चेकिंग की जा रही थी। इसी क्रम में हुसैनाबाद की ओर से आने वाली एक स्कॉर्पियो को जब रोकने का प्रयास किया गया तो चालक भागने लगा। किसी तरह बैरिकेडिंग कर गाड़ी को रोका गया। तलाशी लेने पर गाड़ी से दो बंदूक, आठ गोली बरामद की गई। हथियार को कब्जे में लेकर उसमें सवार सुभाष कुमार, फिरोज अंसारी, अनंत कुमार और तौहीर अंसारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। Jharkhand में सरकार से पैसे लिए बिना ही बालू खनन करने को कंपनियां तैयार। Jharkhand, यूपी व बिहार की सीमा पर स्थित गढ़वा जिले में बालू से कमाई इतनी ज़्यादा है कि संवेदक बिना सरकार से पैसे लिए भी बालू का खनन एवं डंप करने के लिए तैयार हैं। कंपनियां सवा रुपये से लेकर उन्नीस रुपये तक में कार्य करने के लिए तैयार है। बिहार के पटना के नरसिंह सिंह नामक एक कंपनी ने जीरो कॉस्ट पर यह काम करने की इच्छा जताई है। इस मामले में उपायुक्त ने नरसिंह सिंह नामक कंपनी को शो काज करते हुए पूछा है कि आखिर वह बिना एक रुपये लिए यह काम कैसे करेगी। बता दें, Jharkhand राज्य खनिज निगम लिमिटेड की ओर से गढ़वा जिले के केतार प्रखंड स्थित पांचा डूमर सोन नदी बालू घाट के स्टॉक यार्ड तक बालू पहुंचाने के लिए पिछले महीने ऑनलाइन निविदा आमंत्रित की गई थी। रघुवर दास पहुंचे गुजरात, कहा झूठे वादों के बहकावे में न आए। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास गुजरात के तीन दिवसीय दौरे पर सूरत पहुंचे। चुनाव प्रचार के लिए यहां पहुंचने पर उनका जोरदार स्वागत हुआ। इसके बाद सूरत के कतारगाम विधानसभा में वार्ड नंबर छः के बालू भाई जंजमेरा के घर से डोर टू डोर कैंपेन की शुरुआत किया गया। इस दौरान काफ़ी संख्या में मतदाताओं से मिलते हुए उनसे भाजपा के पक्ष में मतदान करने की अपील की। कहा है कि मतदाताओं में भाजपा को लेकर जबरदस्त उत्साह है। यहां मतदाताओं में भाजपा सरकार के लिए किए गए कार्यों को लेकर काफ़ी संतोष है। शाम को कतारगाम विधानसभा में विशाल जनसभा को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख भाई मांडविया जी के साथ संबोधन भी किया। Ranchi के किसानों की अब घर बैठे होगी ई केवाईसी। Ranchi डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने Ranchi जिला के छूटे हुए किसानों के लिए डोर टू डोर केवाईसी करने का निर्देश दिया है। साथ ही बीटीएम, एटीएम एवं कृषि मित्र के माध्यम से किसानों से आवेदन प्राप्त करने का निर्देश दिया। कहा है कि बैंक से समन्वय स्थापित करते हुए लंबित केवाईसी का निष्पादन करने की बात कही। उन्होंने कहा कि योजनाओं का लाभ देने के लिए सभी किसानों का ई केवाईसी और रजिस्ट्रेशन कराना हमारी जिम्मेदारी है। कृषि टास्क फोर्स की समीक्षा बैठक को संबोधित करते हुए Ranchi डीसी ने कहा है कि जिला के रजिस्टर्ड किसानों में औसत प्रदर्शन करने वाले प्रखंड को कार्य में तेजी लाने को कहा। इस दौरान डीसी ने Jharkhand राज्य फसल राहत योजना के तहत किसानों के रजिस्ट्रेशन की भी समीक्षा की।
धनबाद में धंसी जमीन, 25 से 30 लोगों के दबने की आशंका। धनबाद में जमीन धंसी है। घटना के बाद मलबे में 25 से 30 लोगों के दबे होने की आशंका है। घटना जिले के ईसीएल मुगमा क्षेत्र अंतर्गत कापासारा आउटसोर्सिंग कोलवरी की है। यहां शुक्रवार तड़के अवैध खनन के दरमियान चाल धंस गई। 100 मीटर के दायरे में भूधंसन हुआ है। घटना को लेकर स्थानीय लोगों में दहशत है। ये घटना धौड़ा इलाके से कुछ ही दूरी पर घटित हुई है। पूरे रास्ते में चौड़ी चौड़ी दरारें हैं। स्थानीय लोगों के मुताबिक घटना को अढ़ाई तीन घंटा बीत जाने के बाद भी पुलिस नहीं पहुंची। वहां अधिकारियों ने भी कोई सुध नहीं ली है। रघुवर दास में भी हुआ खनन घोटाला। अवैध खनन मामले में ईडी की कार्रवाई के बहाने पूर्वी जमशेदपुर से निर्दलीय विधायक और पूर्व बीजेपी नेता सरजू राय ने प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास पर भड़ास निकाली है। इशारों इशारों में सरजू राय ने ये कहने का प्रयास किया है कि रघुवर दास के कार्यकाल में भी साहेबगंज जिले में व्यापक पैमाने पर खनन घोटाला हुआ था, लेकिन केंद्रीय एजेंसी के निशाने पर केवल मौजूदा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हैं। सरजू राय ने कहा है कि ईडी को रघुवर दास से भी इस सिलसिले में पूछताछ करनी चाहिए। बता दें कि Jharkhand की सियासत में रघुवर दास और सरजू राय की प्रतिद्वंदिता किसी से छिपी नहीं है। सरजू राय इससे पहले ट्रॉफी और टी शर्ट घोटाले को लेकर भी रघुवर दास पर हमलावर रहे हैं। ओबीसी आरक्षण के लिए सड़क पर आक्रोश मार्च होगा। राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा नगर निकाय चुनाव में ओबीसी के आरक्षण के लिए सड़क पर आक्रोश मार्च निकालेगा और न्यायालय का दरवाजा खटखटाएगा। मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राजेश कुमार गुप्ता ने कहा है कि प्रदेश कार्यालय में बैठक के दौरान ओबीसी आरक्षण के नगर निकाय चुनाव के सरकार के निर्णय की निंदा करते हुए आंदोलन करने का निर्णय लिया है। बैठक में सर्वसम्मति से कहा गया है कि गत महीने देश के मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र सरकार पंचायत चुनाव और नगर निकाय चुनाव में ओबीसी को आरक्षण देकर चुनाव कराया है। खूंटी में होमगार्ड बहाली शुरू, एक हज़ार अस्सी अभ्यर्थी पहुंचे। खूंटी में होमगार्ड बहाली की प्रक्रिया शुरू हो गई है। पहले दिन शुक्रवार को बिरसा कॉलेज स्टेडियम में मुरहू प्रखंड के एक हज़ार अस्सी अभ्यर्थी पहुंचे। देर शाम तक बहाली की प्रक्रिया जारी रही, लेकिन अंधेरे हो जाने के कारण कुछ प्रतिभागी चयन प्रक्रिया में शामिल नहीं हो सके। इन्हें शनिवार को पहली बेला मौका दिया जाएगा। स्टेडियम में सुबह से ही अभ्यर्थियों की भीड़ जुटने लगी थी। बहाली प्रक्रिया के प्रभारी मुख्यालय डीएसपी जयदीप लकड़ा के नेतृत्व में अभ्यर्थियों का मिलान किया गया। दौड़, ऊंची कूद, लंबी कूद सहित लिखित परीक्षा ली गई। बता दें, डीएसपी जयदीप लकड़ा ने बताया है कि बहाली की प्रक्रिया 24 नवंबर तक चलेगी। जिले के सभी छह प्रखंडों से पचहत्तर पचहत्तर होमगार्ड बहाल किए जाएंगे।
चतरा में 28 पुड़िया ब्राउन शुगर के साथ दो तस्कर गिरफ्तार। चतरा जिला पुलिस को मादक पदार्थों की तस्करी के खिलाफ शुक्रवार को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस कप्तान राकेश रंजन को मिली गुप्त सूचना के आधार पर सदर थाना पुलिस ने एनएच बाईस चतरा डोभी मुख्य पथ पर स्थित शहर के समीप एक होटल के पास से अट्ठाईस पुड़िया ब्राउन शुगर के साथ दो तस्करों को धर दबोचा है। उनके पास से पुलिस ने एक बाइक भी बरामद किया है। बताया जाता है कि प्रत्येक पुड़िया में करीब पाँच पॉइंट तीन दो ग्राम ब्राउन शुगर है। गिरफ्तार तस्करों में चतरा शहर के किशुनपुर मोहल्ला निवासी प्रदीप राम का पुत्र शामिल है। हेमंत सोरेन ने कहा, यह आरोप दो साल का है, ईडी ने कहा नहीं। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से एक हज़ार करोड़ रुपए के अवैध खनन मामले में गुरुवार को ईडी ने करीब 10 घंटे तक लंबी पूछताछ की थी। इस सब के बीच ईडी की अगली कार्रवाई को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म है। ऐसी संभावना है कि ईडी की टीम उनसे शुक्रवार को भी पूछताछ कर सकती है। इसी बीच सीएम आवास के पास शुक्रवार को भारी संख्या में हेमंत सोरेन के समर्थकों और कार्यकर्ताओं का जुटान लगा रहा। साथ में सत्ता पक्ष के विधायकों का भी जुटान लगा रहा। cm Hemant सोरेन ने मुख्यमंत्री आवास में समर्थकों व कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। अपने संबोधन में हेमंत सोरेन ने कहा है कि एक एक आदमी घर से निकले, साजिश का पर्दाफाश करे। Jharkhand के लोग झुकना नहीं जानते, कोई हमें गोली बंदूक से नहीं डरा सकता। शिक्षण संस्थानों को तंबाकू मुक्त बनाने का अभियान शुरू। धनबाद जिले के सभी शिक्षण संस्थानों को जल्द पूरी तरह तंबाकू मुक्त बनाया जाएगा। इसके लिए शुक्रवार को जिला तंबाकू नियंत्रण कोषांग, socio economic and educational development society and स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग Jharkhand सरकार की ओर से सामूहिक रूप से एक दिवसीय प्रशिक्षण कार्यशाला का आयोजन किया गया। अवर प्रमंडल शिक्षा पदाधिकारी आयुष कुमार ने कार्यशाला में उपस्थित सभी पदाधिकारियों, प्राचार्यों, शिक्षकों व छात्रों का स्वागत करते हुए कहा है कि तंबाकू के सेवन की आदत जन स्वास्थ्य के लिए एक बड़ी समस्या के रूप में वैश्विक स्तर पर उभर रही है। अस्पताल राष्ट्र के बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाती है, राज्यपाल। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने जमशेदपुर में सत्य साई संजीवनी अस्पताल का उद्घाटन किया। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि अस्पताल किसी भी समाज के महत्वपूर्ण स्तंभों में से एक है। अस्पताल राष्ट्र के बुनियादी ढांचों को मजबूत बनाती है। स्वास्थ्य सेवा राष्ट्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। लोग स्वस्थ रहेंगे तो वे राष्ट्र के विकास में अपना संपूर्ण योगदान देंगे। स्वास्थ्य सेवाएं देश के प्रति नागरिकों की जिम्मेदारी को दर्शाती है। पर्याप्त चिकित्सक व इलाज के लिए राशि नहीं खर्च कर पाने के कारण लोगों की मौत हो जा रही है। हाई कोर्ट ने सरकार से जेजे बोर्ड की नियुक्ति का मांगा ब्यौरा। Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य की बाल कल्याण समिति जेजे बोर्ड में रिक्त पदों पर की जा रही नियुक्ति प्रक्रिया का ब्यौरा मांगा है। शुक्रवार को स्वतः संज्ञान याचिका पर सुनवाई करते हुए Jharkhand उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने सरकार को यह बताने को कहा है कि रिक्त पदों को भरने के लिए अब तक क्या क्या कार्रवाई की गई है। यह भी बताने को कहा है कि कितने पद रिक्त हैं, कितने पदों पर नियुक्ति की गई है, नियुक्ति के लिए कब विज्ञापन निकाला गया। अगले सप्ताह तक अद्यतन रिपोर्ट पेश करने का निर्देश अदालत ने दिया है। cm Hemant के बयान से अफसरों में अफरा तफरी। ईडी के पूछताछ में cm Hemant सोरेन के द्वारा जिन अफसरों के नाम लिए गए, अब उनसे भी ईडी पूछताछ कर सकती है। Jharkhand में एक हज़ार करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जब पूछताछ की थी तो उसमें कुछ नौकरशाहों के नाम उजागर हुए थे। बता दें, Jharkhand में एक हज़ार करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पहले राउंड की पूछताछ कर चुकी है। इस पूछताछ के बाद Jharkhand के कुछ बड़े अधिकारी ईडी के रडार पर आ चुके हैं। ईडी उन अधिकारियों को समन कर पूछताछ कर सकती है। मुख्यमंत्री के बयान के बाद अवैध खनन और उससे जुड़ी कार्रवाइयों को लेकर साहेबगंज के डीसी रामनिवास यादव, एसपी अनुरंजन के साथ साथ डीएमओ और डीएफओ स्तर के अधिकारी से समन हो सकता है। cm Hemant ने यूपीए विधायकों को कहा शुक्रिया, लौटने की अपील। राजधानी Ranchi में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आवास पर शुक्रवार को यूपीए विधायकों और मंत्रियों की बैठक हुई। बैठक के दौरान मुख्यमंत्री ने सभी विधायकों और मंत्रियों को एकजुट दिखाने तथा ईडी जांच के दौरान नौ से साढ़े नौ घंटे तक मुख्यमंत्री आवास पर डटे रहने के लिए शुक्रिया कहा है। साथ ही यह भी कहा है कि अब आप सभी अपने अपने आवास और निर्वाचन क्षेत्र लौट जाए तथा पंचायत स्तर तक यह बात ले जाए कि सरकार कैसे हर झारखंडी का सपना पूरा करने में लगी है और भारतीय जनता पार्टी ईडी, सीबीआई और अन्य केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग विपक्ष की सरकार को अस्थिर करने में लगी है। आजसू पार्टी की केंद्रीय समिति की बैठक। आजसू पार्टी की केंद्रीय समिति की बैठक 19 नवंबर को सुबह साढ़े दस बजे Ranchi स्थित प्रधान कार्यालय में होगी। इसकी अध्यक्षता Jharkhand के पूर्व उप मुख्यमंत्री सह पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो करेंगे। आजसू पार्टी के केंद्रीय मुख्य प्रवक्ता डॉक्टर देवशरण भगत ने बताया है कि केंद्रीय समिति की बैठक में पार्टी की आगामी कार्यक्रम की घोषणा, पूर्व में आयोजित कार्यक्रमों की समीक्षा और राज्य के वर्तमान राजनीतिक हालात पर चर्चा की जाएगी। Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस 22 नवंबर को। Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस 22 नवंबर को है। इसे लेकर तैयारियां जोरों शोरों से की जा रही है। माले विधायक विनोद सिंह को सर्वश्रेष्ठ विधायक चुना गया है। इन्हें Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस समारोह में सम्मानित किया जाएगा। बता दें, विनोद सिंह बगोदर विधानसभा से तीन टर्म के विधायक हैं। Jharkhand गठन के बाद वर्ष 2001 से Jharkhand विधानसभा का स्थापना दिवस मनाया जा रहा है। इसमें हर वर्ष एक विधायक को सर्वश्रेष्ठ विधायक का पुरस्कार प्रदान किया जाता रहा है।
ईडी की पूछताछ पर इरफान अंसारी बोले, हम डरने वाले नहीं। Jharkhand में चल रही राजनीतिक सरगर्मी के बीच जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने cm Hemant सोरेन की ईडी से हुई पूछताछ पर बातचीत में कहा है कि हम लोग चुनौतियों से डरने वाले नहीं हैं, हम सारी चुनौतियों का डटकर सामना करेंगे। आपको बता दें कि वे यूपीए विधायक दल की होने वाली बैठक में शामिल होने आए थे। गौरतलब है कि ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से नौ घंटे की पूछताछ की है। जब उनसे आगे की रणनीति के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा है कि अभी हम बैठक में शामिल होने जा रहे हैं। बैठक के बाद जो भी बातें निकल कर सामने आएगी उन सारी बातों से रूबरू कर दिया जाएगा। धन्यवाद।